Hello friends, this is Anshul Gupta and आज हम बात करने वाले हैं वर्ल्ड्स फर्स्ट Flying Car के बारे में, दुनिया की सबसे पहली उड़ने वाली कार के बारे में। ये कार यूरोप के अंदर एक कंट्री है, लैंड लॉक कंट्री है, जिसका नाम है Slovakia. उसके अंदर ये कार कंस्ट्रक्ट हुई है और इसने उड़ान भरी है। अब ऐसा नहीं है कि इससे पहले उड़ने वाली कारें नहीं बनी, फ्लाइंग कारों की डिज़ाइन नहीं बनी, एक्सपेरिमेंट नहीं हुए। कई सारे ऐसे ब्रांड है क्लेम करते हैं कि हमने कई उड़ने वाली सबसे पहली कार बनाई है, लेकिन वो इतनी एक्यूरेट नहीं थी। ये कार ने लिटरली एक शहर से दूसरे शहर तक टेक ऑफ किया है और लैंड किया है, तो इसको हम कह सकते हैं कि ये दुनिया की सबसे पहली उड़ने वाली कार है, वर्ल्ड्स फर्स्ट Flying Car है। Slovakia की एक कंपनी है klein vision, उसने इस कार को, flying car को मैन्युफैक्चर किया और इसके अंदर जो इंजन का पार्ट है वो BMW का लगा। अब कई लोग सोच रहे हैं कि पूरी कार ही BMW ने मैन्युफैक्चर की है, BMW कंपनी ने, लेकिन ऐसा नहीं है। उसके अंदर जो सिर्फ इंजन का पार्ट है वो BMW कंपनी का लगा हुआ, बाकी जो पूरा पार्ट है वो klein vision कंपनी ने मैन्युफैक्चर किया, उसकी पूरी डिज़ाइन वाइजाइन बनाई है। अब ये लिटरली दो शहरों के अंदर फ्लाइट भरी गई है, इसमें टेक ऑफ किया है और लैंडिंग की है एक शहर से दूसरे शहर के अंदर। और इसमें पूरा जो डिस्टेंस है वो 80 किलोमीटर्स का डिस्टेंस था, वो भी सिर्फ 35 मिनट्स के अंदर कवर कर लिया गया था। अब इस कार की डिज़ाइन कुछ ऐसी बनाई गई है कि ये ट्रांसफॉर्म होके प्लेन से कार में बदल जाता है और कार से ट्रांसफॉर्म होके फिर से प्लेन में बदल सकता है। तो इसमें ऐसी डिज़ाइन बनाई गई है कि कुछ भी कर लो, लेकिन आपको जो एयर स्ट्रिप होती है वो तो चाहिए ही होगी, जिसे हम लोग रनवे कहते हैं। कुछ भी कर लो, रनवे आपको चाहिए ही होगा, एक बहुत लंबी सी रोड चाहिए होगी जिसमें टेक ऑफ करेगा और फिर उसमें आके लैंडिंग होगी इसकी।
अब इस कार को जो ड्राइव किया था वो भी इसके मैन्युफैक्चरर ने किया था जिसने इसे बनाया था, प्रोफेसर स्टेफन क्लाइन ने किया था और उनके ही को फाउंडर ने किया था। अब हम जब भी इसको देखते हैं तो हमें लगता है कि ये बहुत धीमी स्पीड में होगी या नॉर्मल स्पीड में होगी, लेकिन इसको लगभग 170 किलोमीटर की स्पीड से उड़ाया गया था और ये काफी मतलब कम टाइम में इसने एक सिटी से दूसरे सिटी गई थी। लगभग 35 मिनट के टाइम पे इसने पूरा टाइम कवर कर लिया था और अच्छे खासे डिस्टेंस को कवर किया था, लगभग 80 किलोमीटर के कवर को। लेकिन फिर भी कई लोग इसे देख के कहते हैं कि ये एक तरह से पूरा प्लेन ही है, क्योंकि कार से प्लेन में बदल जाना, प्लेन तो वैसे भी हमारे यहाँ बहुत सारे ही हैं और जो फाइटर जेट होते हैं वो उनका साइज भी इतना ही रहता है। लेकिन अगर हमारा जो बेसिक कॉन्सेप्ट देखा जाए, जो पब्लिक को एक Flying Car चाहिए होती है तो उसको चाहिए कि कोई ऐसी एक कार हो जो वर्टिकल लैंडिंग करे और वर्टिकल टेक ऑफ कर सके। जैसे कि आपने अमेरिका का एक फाइटर जेट है, उसका नाम है एफ थर्टी फाइव, वो बिल्कुल वर्टिकल लैंडिंग कर सकता है और वर्टिकल टेक ऑफ कर सकता है। तो वैसा एक कार चाहिए। अब, अब आप वीडियो में देख रहे होंगे इसमें ये फाइटर जेट है, अमेरिका का फाइटर जेट है ये, तो ये बिल्कुल वर्टिकल लैंडिंग कर लेता, वर्टिकल टेक ऑफ भी कर सकता है। तो ऐसा ही कुछ कॉन्सेप्ट हमें कार में चाहिए, लेकिन ये है तो एक तरह से प्लेन ही, क्योंकि इसमें बिल्कुल हमें रनवे चाहिए होगा पूरा, और अलग से बहुत सारे हमें एयरपोर्ट बनाने पड़ेंगे इसके लिए, या कार पोर्ट हम जो भी बोल रहे हैं उसके लिए अलग से, और बहुत सारी भीड़ होगी इन जगहों पर, क्योंकि अगर हर आदमी को ये कार मिल गई तो बहुत ज्यादा भीड़ होने लगेगी, और पर पर्सन भी सबने इस को ले लिया तो इतनी ज्यादा भीड़ हो जाएगी कि पूरे आसमान में कार ही कार दिखने लगेंगी। तो हो सकता है अभी के लिए नहीं, और एक तरह से ये भी देखा जाए तो इंटरनेशनल बाउंड्रीज को पार करना या किसी भी स्टेट की बाउंड्री को पार करना बहुत आसान हो जाएगा। उड़ के चले जाएंगे कहीं भी, पता भी नहीं चलने वाला कब वो कौन पाकिस्तान निकल गया, कब कौन चाइना निकल गया, क्योंकि।
क्योंकि राडार में इसलिए नहीं पकड़ पाएंगे इन कारों को क्योंकि इनकी स्पीड लगभग 200 किलोमीटर के आसपास होती है, और जब तक राडार में पकड़े जाएंगे और कोई दूसरी कंट्री वाला एक्शन लेगा तब तक पता नहीं कहाँ पर पहुंच चुकी होगी वो कार। तो इसलिए इसके लिए भी एक डिफ़िकल्टी आने वाली है flying car के लिए। इसके आगे देखा जाए एक प्रॉब्लम और आ सकती है, जब बहुत सारी कारें आसमान में उड़ने लगेंगी तो जैसे ट्रैफिक हमारे ज़मीन पर होता था वैसे ही आसमान में बहुत ज़्यादा ट्रैफिक होने लगेगा। वैसे ही वैसे भी बर्ड्स के लिए इस समय जो है फाइव जी का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा था कि फाइव जी की वजह से बर्ड्स मर रही हैं। अब इसकी वजह से कितने ज़्यादा एक्सीडेंट भी हो जाएंगे, एक्सीडेंट की संभावना होगी और पूरा आसमान भरने लगेगा इसकी वजह से। तो ये भी एक प्रॉब्लम सामने वाले सामने आने वाली है Flying Cars के बारे में। तो हो सकता है अभी नहीं, लेकिन आगे चल के हो सकता है कई सारे सैंक्शंस के साथ Flying Cars को छूट दी जाए उड़ाने की, या कोई एक पर्टिकुलर कई सारे लाइसेंस बनेंगे, एक प्रॉपर ट्रेनिंग होगी इसके लिए, उसके बाद Flying Cars को अनुमति दी जाएगी उड़ाने की पूरे आसमान में। सो अगर इंडिया की बात की जाए तो इंडिया में गुजरात के अंदर भी एक कंपनी है जो कि अपना कॉन्सेप्ट लेके Flying Cars को बनाने या मैन्युफैक्चरिंग करने की कोशिश कर रही है। तो उसके आगे भी देखा जाएगा कि इंडिया में आखिर क्या होता है, बाद में मैन्युफैक्चर हो पाती है, पॉसिबल हो पाता है ये सब चीज़ें कि नहीं हो पाता है। तो आपको क्या लगता है आगे चल के ये Flying Cars का कॉन्सेप्ट अच्छा रहेगा कि ख़राब रहेगा, या हमारे नेचर को ख़राब करेगा या और अच्छा रहेगा, हमारे टेक्नोलॉजी को और इन्हेंस करेगा? तो क्या आपको लगता है वो कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ जल्दी से। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।